कांटी थर्मल पावर के गार्ड को गोली मारे जाने के मामले में पुलिस ने घटना में शामिल दो अपराधी को हथियार के साथ गिरफ्तार किया। कांटी थाना क्षेत्र में थर्मल पावर में तीनों चोरों के द्वारा चोरी के दौरान गार्ड को गोली मारकर घायल कर दिया गया था। मामले में प्राथमिकी थाने में दर्ज कर मामले की जांच की गई। पुलिस की एक टीम गठित कर छापेमारी कर दो अपराधी को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिनके पास से एक देसी कट्टा और चार जिंदा कारतूस बरामद किए गए हैं। वहीं एक अन्य अपराधी भागने में सफल रहा, जिसकी गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई की जा रही है। पूरे मामले को लेकर पश्चिमी डीएसपी अभिषेक आनंद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि मामले में टीम गठित कर मामले की जांच की गई, जिसमें दो अपराधी को गिरफ्तार किया गया है। उनके पास से देसी कट्टा और गोलियां बरामद की गई है। वहीं मौके से एक शातिर अपराधी फरार हो गया, जिसकी गिरफ्तारी के लिए आगे की कार्रवाई की जा रही है।
नौ तारीख की सुबह कांटी थाना अंतर्गत एक एनटीपीसी पावर प्लांट है, जिसके परिसर में गोलीबारी की घटना हुई थी। इस घटना में एक एनटीपीसी के जो गार्ड थे वहाँ पे, उनके ऊपर गोली चली थी, जो इलाजरत था। उसमें जो इनिशियल पता चला था, उसमें यही पता चला था कि तीन अज्ञात व्यक्ति द्वारा ये घटना कारित की गई है। तुरंत त्वरित कार्रवाई करते हुए इसमें एक छोटी टीम बनाई गई, जिस टीम में राजा उनके साथ रजनीकांत और विद्याशंकर और उनके साथ समस्त कांटी की जो टीम है वो थी। और इसमें कार्रवाई करते हुए इनिशियल जो तकनीकी और मानवीय साक्ष्य संकलन किया गया, जिसके तहत एक एक आदमी आइडेंटिफाई हुए, नसरुद्दीन नाम है उस आदमी का जो आइडेंटिफाई हुए। उसको जब गिरफ्तार किया गया, उसकी पूछताछ की गई और तलाशी ली गई तो उसके पास से एक एक कट्टा और उसके साथ दो जिंदा कारतूस मिले। और जो घटनास्थल का शुरू में निरीक्षण किया गया था उसमें एक खोखा भी मिला था। जब नसरुद्दीन की गिरफ्तारी हुई, उसके बाद उसमें पूछताछ किया गया और उसमें और फर्दर साक्ष्य संकलन किया गया तो उसके निशानदेही पे एक सलामू मियाँ नाम के आदमी की गिरफ्तारी हुई। सलामू मियाँ की गिरफ्तारी हुई, उनके पास से भी दो जिंदा कारतूस मिले। इसके अलावा एक जो तीसरा अज्ञात व्यक्ति जो उस घटना में शामिल था, जिसका नाम है कमरुद्दीन उर्फ मकरा, उसकी, उसका मोटरसाइकिल मिला, वो भागने में सफल रहा, तो उसकी गिरफ्तारी अभी शेष है। और तो इस प्रकार इस कांड में एक देसी कट्टा, चार कारतूस, जिंदा कारतूस, मोटरसाइकिल और वो जो खाली खोखा मिला था वो हमें घटनास्थल से मिला। दो लोगों की गिरफ्तारी हो गई, एक की गिरफ्तारी अभी शेष है। इस प्रकार से एक सफल उद्भेदन कांटी थाना द्वारा किया गया।
अपराधी क्या?
मोटिव क्या था? मोटिव सर?
जो मोटिव अभी तक निकल के सामने है उसमें मोटिव यह है कि ये लोग चोरी के मोटिव से ही, चोरी के ही मंशा से उस पर घुसे थे। उसके अलावा जो ये कांटी थर्मल पावर प्लांट है उसमें जो इंटरनल रेल लाइन जो उसकी होती है उसमें जो मालगाड़ी आती है उसके पाइप को काट के उससे भी सामान चुराने का इनका जो एक प्लान था वो था।
पहले भी ये लोग प्लांट में घुस घुसे हैं क्या?
इन लोग का आपराधिक इतिहास पहले का भी रहा है, जिसमें कि ये जो नसरुद्दीन है उनके ऊपर तीन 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 चार पहले से भी मुकदमे हैं, तीन चार कांड दर्ज है उनके ऊपर, और इनके ऊपर और फर्दर अगर ऐसा कुछ आएगा तो उसका भी हम लोग जांच करेंगे।
सर लोकल रहने वाले हैं या बाहर के हैं?
ये ए, इसमें से एक सिर, एक सिरसिया के रहने वाले हैं और एक कपरपुरा के रहने वाले हैं, जो कि आप लोकल है, कांटी थाना के ही हैं। और अगर इसमें कोई और कोई और बात भी होगी।
मूवर्स इंटरनेशनल अब आपकी अपनी दुकान, जहां आपको सस्ते दामों पर मिलेंगे लेडीज, जेंट्स और किड्स के लिए जूते, सैंडल, स्लिपर, वह भी सस्ते दामों पर। यहां Bata, Action Campus, Shoe Factory, Flip Flop, Cat Movers जैसे ब्रांड एक ही छत के नीचे मिलते।